नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले महीने ही कहा था कि भ्रष्टाचार के साथ कोई समझौता नहीं किया जा सकता है। उन लोगों को चुन चुन कर जेल के अंदर भेजेंगे जिसने देश के संसाधनों को लूटा है, जिसने देश के लोगों का पैसा खाया है। और इसलिए ईडी और सीबीआई के दुरुपयोग की बात जो ये विपक्षी पार्टी के नेता उठा रहे हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। कोई पॉलिटिकल प्रेशर इन एजेंसियों के ऊपर नहीं है, बल्कि खुली छूट मिली हुई है। जहां सबूत मिले वहां छापेमारी करो, जिन लोगों के खिलाफ सबूत मिले उन लोगों को गिरफ्तार करो, और जिन लोगों के मामले अभी पेंडिंग पड़े हुए हैं उन मामलों को फिर से जागृत करो। इस भ्रष्टाचारी सिस्टम को, इस पूरे इकोसिस्टम को ध्वस्त करना है। और इसलिए एक महीने के अंदर जिस तरीके से सीबीआई और ईडी दोनों ही सुपर एक्टिव मोड में आ गई है, कांग्रेस के अंदर तो हंगामा चल ही रहा है, विपक्षी पार्टी फिर से एकजुट हो रही है। इंडी अलायंस के पार्टनर मीटिंग करने वाले हैं इस बात को लेकर कि लगातार जो ताबड़तोड़ छापे हुए हैं ईडी के, उससे इन लोगों की कमर टूटती नजर आ रही है। बिहार में ईडी ने छापेमारी की, पकड़ा, और फिर ये जो राजद के पूर्व विधायक थे उनका पावर डील का एक नया एक्सपोज हुआ कि किस तरीके से इन लोगों ने अधिकारियों के साथ मिलकर उसको बिजनेस पार्टनर बनाकर और राजद के बड़े नेताओं से उसका कंसल्ट करवा के देश के संसाधनों को लूटा है। करोड़ों रुपया अर्जित किए हैं, इन्वेस्ट किया दिल्ली में, नोएडा में, बेंगलुरु में, मुंबई में। इन जगहों पर इनके अपने रिलेटिव के फ्लैट्स मिले हैं। रियल एस्टेट का कारोबार ये लोग कर रहा है काले धन से। इसलिए इस बीच छत्तीसगढ़ में छापेमारी हुई, बेंगलुरु में छापेमारी हुई और कई और जगहों पर लगातार छापे पड़ रहे हैं। इन लोगों की काले चिट्ठे खोले जा रहे हैं। और इस बीच सबसे ज्यादा जो बड़ा एक्शन हुआ है ये कांग्रेस के ऊपर हुआ है। कांग्रेस के दो दो एमएलए के खिलाफ कार्रवाई शुरू हो चुकी है। पहले Rao Dan Singh के खिलाफ एक्शन लिया गया, ईडी ने छापेमारी की और उसके बाद उनके ऊपर शिकंजा कसा जाने लगा। ये Rao Dan Singh वही हैं जिसने पैसे देकर टिकट खरीदे थे लोकसभा चुनाव के दौरान, और इसीलिए इनके टिकट मिलने के बाद कांग्रेस के अंदर भी हंगामा हुआ था। और किरण चौधरी ने तो भरे मंच पर राहुल गांधी की बेइज्जती कर दी थी, जब Rao Dan Singh, किरण चौधरी, भूपेंद्र हुड्डा और राहुल गांधी सब मंच पर बैठे हुए थे। उस समय Rao Dan Singh की तरफ इशारा करके किरण चौधरी ने राहुल गांधी को कहा था कि किस आधार पर इस व्यक्ति को आपने टिकट दिया, क्योंकि अगर मुझे दरकिनार करने की कोशिश करते हैं कोई बात नहीं है, आप साफ तौर पर कह दो कि आपके जीतने के चांसेस कम थे इसीलिए हमने आपको टिकट नहीं दिया, लेकिन जिसे टिकट दे रहे हैं वो किस आधार पर दे रहे हैं ये यहां के लोग चर्चा कर रहे हैं। और उन्होंने ये भी कहा था कि मुझे नहीं, मेरी बेटी श्रुति चौधरी को नहीं, फिर Rao Dan Singh को क्यों दिया गया जिसके ऊपर इतने करप्शन के मामले चल रहे हैं। 1400 करोड़ के करप्शन के चार्जेज हैं, बैंक घोटाला है और इलीगल माइनिंग में भी इसका हाथ है। ये कांग्रेस को पैसा दिया, भूपेंद्र हुड्डा को पैसा दिया और फिर इसने टिकट खरीद ली लोकसभा चुनाव के लिए। हालांकि Rao Dan Singh चुनाव हार गया। उसके बाद फिर से एक ताबड़तोड़ छापे पड़ने लगे हरियाणा के अंदर। हरियाणा में अभी विधानसभा का चुनाव भी होने वाला है और फिर सुरेंद्र पंवार के घर पे छापेमारी हुई, उसे गिरफ्तार कर लिया गया। अब चिल्ला कौन रहा है? दीपेंद्र हुड्डा, भूपेंद्र हुड्डा, कांग्रेस के नेता। अभी राहुल गांधी तो गायब है, ये गुमशुदा हो चुके हैं, लगता है बाहर भाग चुके हैं, विदेश चले गए हैं, कोई अता पता पिछले एक सप्ताह से राहुल गांधी का नहीं है। और कांग्रेस में इस बात के लिए चुप्पी है कि आखिरकार राहुल गांधी केवल सोशल मीडिया पर क्यों दिखाई दे रहे हैं एक सप्ताह से, और उनको जो पंढरपुर यात्रा में जाना था वहां भी नहीं गए, यहां तक कि वर्षी समारोह में जाना था वहां भी नहीं गई। कई जगह पर उनको जाने के लिए पहले से शेड्यूल तैयार किया गया था, वो सारे कैंसिल हो गए। और कांग्रेस ये भी नहीं बता रही है कि वो विदेश गए हैं कि नहीं, क्योंकि पहले तो कांग्रेस ने ये बता दिया था कि अभी जाने वाले हैं, लेकिन अभी शेड्यूल तैयार नहीं हुआ है। लेकिन राहुल गांधी नजर नहीं आ रहे, इसका मतलब दाल में कुछ काला है, वो निकल चुके हैं। अब वापसी की गुंजाइश तभी है जबकि बजट सत्र की शुरुआत होगी, उससे पहले हो सकता है प्रकट हो जाए, नहीं तो बजट के बाद ही प्रकट होंगे, ये संभावना दिखाई पड़ रही है। लेकिन जो उनके चमचे बेलचे हैं, दीपेंद्र हुड्डा जो बगल में बैठे रहते हैं राहुल गांधी के, वो चिल्ला चिल्ला कर कह रहा है कि देखिए कैसे बदले की कार्रवाई की जा रही है, हरियाणा में कांग्रेस के नेताओं के खिलाफ छापेमारी की जा रही है, उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है। लेकिन अभी केवल इस बात के लिए इन लोगों को डर नहीं है, क्योंकि डर तो हुड्डा परिवार को इस बात के लिए भी है कि ईडी तो उनके दरवाजे पर भी दस्तक दे रही है। ईडी के चंगुल में वो भी फंसे हुए हैं। भूपेंद्र सिंह हुड्डा के मुख्यमंत्री काल में ही कई ऐसे फैसले हुए थे जिसकी सीबीआई और ईडी से जांच चल रही है। वो हुड्डा जिन्होंने रॉबर्ट वाड्रा को जमीन दे दी थी, उस मामले की भी जांच ईडी ही कर रही है। और रॉबर्ट वाड्रा तो फंसे हैं ही, हुड्डा भी फंसा हुआ है। यही नहीं, नेशनल हेराल्ड के मामले में भी इस बात की जांच हो रही है कि हुड्डा ने कितना पैसा दिया था। मोहाली में जो हेराल्ड के लिए जमीन दी गई थी उसमें कितना पैसा दिया था। एग्रीकल्चर लैंड को कैसे कॉमर्शियल लैंड में तब्दील करने से पहले वो उस पूरे जमीन को बेच देता था बिजनेस घरानों को, और उसमें वाड्रा फैमिली भी शामिल होती थी। उसका पैसा कहां जा रहा है? डर तो हुड्डा परिवार को इस बात के लिए है कि हरियाणा में जब एक्शन शुरू हो चुका है, एमएलए पकड़े जा रहे हैं, तो अब नंबर इनका भी आ गया है, क्योंकि कांग्रेस में एक दो नहीं बल्कि 26-26 नेता ऐसे हैं जिसके ऊपर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। और उसमें नंबर तो sonia gandhi और राहुल गांधी का भी है, क्योंकि इन दोनों के खिलाफ जो नेशनल हेराल्ड का मामला चल रहा है उसमें कभी भी समन आ सकता है इनके पास फिर से पूछताछ के लिए। एक राउंड की यानी कि पहले दौर की पूछताछ इन दोनों के खिलाफ हो चुकी है, जिसमें राहुल गांधी को बुलाया गया था, उसमें हंगामा किया इन लोगों ने और फिर कहा कि देखो कैसे बदले की भावना से ईडी काम कर रही है और ये मोदी के इशारे पर काम कर रही है, इसलिए हमें पूछताछ के लिए बुलाया जा रहा है। जब तुम 5000 करोड़ की संपत्ति हड़प लोगे तो पूछताछ क्या, जेल भी जाना पड़ेगा। लेकिन हंगामे का कोई असर नहीं हुआ और ईडी ने राहुल गांधी को घसीट कर ले आया। राहुल गांधी अब तक कहते हैं, डरते हैं कि कैसे ईडी ने 90 घंटे तक उसको टॉर्चर किया था। उसके बाद sonia gandhi को भी बुलाया गया, उनसे भी पूछताछ की गई, मल्लिकार्जुन खड़गे को भी बुलाया गया और इन सब से पूछताछ की गई है, जिसमें अब एक दूसरे से क्रॉस क्वेश्चन पूछे जाने हैं कि जो एक दूसरे के खिलाफ इन लोगों ने आरोप लगाए। जैसे मल्लिकार्जुन खड़गे से जब पूछा गया था, भाई आप तो यंग इंडिया लिमिटेड के सीईओ हो, तो आपको तो यह पता होना चाहिए कि ये कंपनी कारोबार क्या करती है, लेकिन ये इस बात के लिए सीधे तौर पर सोनिया राहुल के पास कह दिए हमें तो कुछ पता नहीं है। उन लोगों को पता होगा क्योंकि 76% के शेयर होल्डर तो वही दोनों हैं और उन्हीं के पास सारे इसके बारे में जानकारी होती है और जानकारी जो होती है वो चार्टर अकाउंटेंट के पास, सीए के पास होती है, क्योंकि उसके ऑफिस में तो एक चपरासी दिखाई पड़ा था, ताला लगा हुआ था। ईडी 2 दिन तक इंतजार करती रही और फिर उसके बाद खड़गे को बार-बार नोटिस भेजा गया तो वो ताला खोलने के लिए गए। इन सबसे पूछताछ होगी, लेकिन सर यही नहीं, इन्हीं तक नहीं है, नंबर इनका भी आया है, लेकिन अभी कांग्रेस के 24 नेता और ऐसे हैं इन दोनों के अलावा जिनके खिलाफ ईडी के चार्जेस लगा रखे हैं। उसमें एक दो नाम नहीं है, बल्कि नाम सीएम का भी है, डिप्टी सीएम का भी है, यानी सिद्धारमैया के खिलाफ भी जांच हो रही है। और अब तो एक नया मामला सामने आ गया है, Maharshi Valmiki scheduled tribe corporation के 200 करोड़ रुपए के घपले में सिद्धारमैया का सीधे नाम आया, इसलिए उसके पांच-पांच मंत्री सामने आ गए कि दो भाई सिद्धारमैया को जेल में डालकर यहां पर भारतीय जनता पार्टी सरकार गिराने की कोशिश कर रही है। डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार का मामला तो पहले से चल रहा है। ये सुपर रिच डिप्टी सीएम 500 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति वाला ये नेता जो कि राहुल गांधी के लिए पैसा इकट्ठा किया था, इसने ही यंग इंडिया में 20-20 लाख रुपए दिए थे और इसका भाई डीके सुरेश भी उसमें शामिल था। इनके खिलाफ छापेमारी हो चुकी थी। 8 करोड़ रुपया दिल्ली के अंदर 3 फ्लैट से पकड़े गए थे और सबने गवाही दी कि ये मेरा पैसा नहीं है, जिसके नाम से फ्लैट था वो फ्लैट वाला नहीं है, बल्कि ये पैसा डीके शिवकुमार का है। ये पूरा बयान ईडी के पास है और ये इस मामले में आगे भी जांच कर रही है। चिदम्बरम बाप बेटा दोनों, पी चिदम्बरम, कार्ति चिदम्बरम, ये दोनों के खिलाफ कई मामले दर्ज हैं, चाहे शेयर लोकेशन का मामला हो या फिर चीन के लोगों को, यानी कि चीनी एजेंट कह सकते हैं, जिसे पावर कारपोरेशन के थ्रू, जिसे दूसरे डैम के काम के लिए काम करने के लिए वहां पर इलीगल तरीके से वीजा दिया गया। कार्ति चिदम्बरम का नाम उसमें है और उस समय होम मिनिस्टर हुआ करता था यही पी चिदम्बरम। कई ऐसे कांग्रेस के नेता हैं, ऊपर से नीचे तक लिस्ट तैयार है, सबके खिलाफ जो मामले हैं फिर से रीओपन किया जा रहा है, सबको पकड़ा जाएगा। इसलिए कांग्रेस में बौखलाहट है। कांग्रेस में इस बात के लिए ही बौखलाहट है कि अगर फिर से राहुल गांधी को बुलाया गया, पूछताछ किया गया, हिरासत में ले लिया गया केजरीवाल की तरह, तो फिर कांग्रेस की तो साख जो बची खुची है वो भी खत्म हो जाएगी। अब राहुल गांधी बचने वाला नहीं है। जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल के बारे में यह विश्वास नहीं होता था किसी को कि केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया जाएगा, किसी चीफ मिनिस्टर को गिरफ्तार कर लिया जाएगा, चाहे उसका नाम कैसे भी हो, लेकिन उसे गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है। यह भ्रम जो था उसे पीएम मोदी ने तोड़ दिया कि कोई पॉलिटिकल प्रेशर में हम काम करने वाले नहीं हैं, तुम चिल्लाते रहो, ईडी अपना काम करते रहेगी। और इसलिए इन लोगों के अंदर फिर से डर पैदा हो गया है। ये ताबड़तोड़ जो एक्शन हो रहे हैं, छापेमारी हो रही है, करोड़ों करोड़ बरामद हो रहे हैं। जैसे ये surender panwar के घर से ही 5 करोड़ से ज्यादा बरामद किया गया और कुछ चीजें बरामद की गई। कहा जाता तो यही भी रहा है कि उसके घर से जो बरामद की गई है उसमें कुछ हथियार भी है, हथियार भी रखता था। इलीगल माइनिंग करेगा तो वो गुंडागर्दी भी करेगा, इसलिए उसे तो अब बाहर आना नहीं है। लेकिन हरियाणा के अंदर ये पता चलने लगा है कि कैसे ये लोग कांग्रेस के विधायक, कांग्रेस के सांसद जो अब बन चुके हैं और हुड्डा परिवार, वो सब लोगों ने मिलकर हरियाणा को लगातार शोषित किया है, उसके संसाधनों को चूसा है, हड़पा है, करोड़ों करोड़ की संपत्ति इकट्ठी की है। अभी तो ये गुड़गांव का पूरा खेल बाहर आना बाकी है। इसलिए डर सबसे ज्यादा कांग्रेस को लग रही है। कांग्रेस के नेता चारों तरफ से निकल निकल कर ये कह रहे हैं पीएम मोदी अब बदला ले रहे हैं, चुनाव में जो उनकी सीटें कम हुई है उसका बदला ले रहे हैं, कांग्रेस के नेताओं को जेल में डाल रहे हैं। अभी ये शुरुआत है, अभी और एक्शन होना बाकी है। कांग्रेस चिल्लाती रह जाएगी और बजट सत्र के खत्म होते होते कई कांग्रेस के नेता जेल के अंदर दिखाई पड़ेंगे। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लाते रहें। धन्यवाद।